हाय बच्चों, आज के वीडियो में लोग देखेंगे उत्तल गोलीय darpan की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या आर में संबंध, यानी F is to R by two. इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग अवतल गोलीय darpan के लिए F is to R by two proof करने के लिए देख चुके हैं। इस वाले वीडियो में हम लोग देखेंगे फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में संबंध क्या होता है। इसका भी संबंध वही होता है जो अवतल गोलीय darpan के लिए होता है, F is to R by two. तो चलिए इसके डेरिवेशन के लिए अब सबसे पहले हम लोग देखते हैं, एक उत्तल गोलीय darpan हम लोग बनाते हैं। ये रहा आपका उत्तल गोलीय darpan और इसका ये कलई सतह रहा। इसको बोलते हैं रिफ्लेक्ट प्लेन बोलते हैं और इसको हम लोग कलई वाले सतह बोलते हैं। और यहाँ से हम एक प्रिंसिपल एक्सिस ड्रॉ कर देते हैं, मुख्य अक्ष, जिसको हम मान लेते हैं एक्स और एक्स डैश, इसको बोलते हैं मुख्य अक्ष। ओके, ये बीच वाला पॉइंट है, इसको हम ध्रुव मानते हैं, पोल, जिसको हम पी से दिखाते हैं। ओके, ये रहा आपका darpan का द्वारक, जिसको ऑपरेटर्स बोलते हैं। ये रहा आपका M M dash, M M dash. Okay, इसका फोकस दूरी मेंशन करते हैं। इसका फोकस दूरी मान लेते हैं, ये आपका फोकस बिंदु है और इसका वक्रता त्रिज्या सी है। फोकस दूरी अगर बात करेंगे तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ध्रुव से और फोकस बिंदु के बीच की दूरी को हम फोकस दूरी कहते हैं, जिसको स्मॉल एफ से दिखाते हैं। और ध्रुव से लेकर वक्रता केंद्र के बीच की दूरी को हम वक्रता त्रिज्या बोलते हैं, जिसको हम कैपिटल सॉरी स्मॉल are से दर्शाते हैं। ओके, तो हमको प्रूफ करना है कि फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में रिलेशन क्या है। तो इसके लिए हम लोग एक समांतर प्रकाश की किरण, मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश किरण darpan पर आपतित करते हैं। मान लेते हैं ये किरण ए है और बिंदु बी पर टकराती है। टकराने के पश्चात आप जानते हैं कि गोलीय darpan पर मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश की किरण अपवर्तन के पश्चात मुख्य फोकस से होकर जाते हैं या जाती हुई प्रतीत होते हैं, यानी ये आपका कुछ इस तरह से निकल जाएगा और ये आभास होगा कि मुख्य फोकस से होकर ये जा रही है, क्योंकि इधर तो आ नहीं पाएगा क्योंकि कलई किया गया है।
इसमें थोड़ा सा हम लोग रचना करते हैं। बिंदु P का नॉर्मल ड्रॉ करते हैं। नॉर्मल का मतलब अभिलंब। तो अगर कुछ इस तरह का mirror है जिसको हम बोलते हैं समतल दर्पण, तो अगर कोई प्रकाश किरण बिंदु P पर आपतित हो रहा है, इंसिडेंट हो रहा है, रिफ्लेक्शन के पश्चात अगर इस डायरेक्शन में निकल जाता है तो इस सरफेस का परपेंडिकुलर जो लाइन ड्रॉ करते हैं उसी को हम बोलते हैं नॉर्मल, अभिलंब बोलते हैं। ओके, क्लियर है? ये तो आप पढ़े होंगे, बट इस सरफेस पे, क्योंकि ये सरफेस प्लेन नहीं है, तो किसी भी बिंदु का हम लोग नॉर्मल ड्रा करने के लिए इस दर्पण के वक्रता केंद्र को मिला देते हैं उस पॉइंट से। इस पॉइंट से हम दर्पण के वक्रता केंद्र को अगर मिला देंगे तो इस पॉइंट का हमको नॉर्मल मिल जाएगा। ये रहा आपका हमारा नॉर्मल, अभिलंब बोलते हैं। बिंदु बी का अभिलंब है। मानते हैं ए हो गया, बी हो गया, ये तो सी पड़ा हुआ, इसको हम डी डाल देते हैं, ठीक है। और ये इसको हम डाल देते हैं, कोई बिंदु डाल देते हैं, इसको क्यू डाल देते हैं, ठीक है। अब देखेंगे ये जो कोण है आपका, ये कोण आई हो गया, कोण आई, और ये कोण हो गया, इसको बोलते हैं कोण आर। ये आपका इंसिडेंट एंगल है, इसको बोलते हैं रिफ्रैक्ट एंगल, ठीक है, इंसिडेंट एंगल और रिफ्रैक्ट एंगल। तो आप प्रकाश के अपवर्तन के नियम से पढ़े होंगे, कोण ए बी और क्यू, यानी कोण ए बी और क्यू ये बराबर होता है कोण क्यू बी और डी के, क्यू बी और डी के। Law of reflection, law of reflection, प्रकाश के अपवर्तन के नियम से जानते हैं ये कोण आई बराबर क्या होगा, कोण आर होगा। ओके, सेकेंड पॉइंट हम लोग देखते हैं बच्चों, इसको इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं। सेकेंड पॉइंट हम लोग एक देखते हैं कि अगर इसको हम एक लाइन मान लें यहाँ से यहाँ तक, तो ये लाइन आपका एक रेखा ये हो गया, एक रेखा ये हो गया। तो अगर दो लाइनों को अगर कोई एक तिर्यक रेखा काटता है तो ये कोण और ये कोण आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल। क्या बोलते हैं, करस्पॉन्डिंग एंगल।
करस्पॉन्डिंग एंगल बोलते हैं। ठीक है, हिंदी में क्या बोलते हैं? संगत कोण। संगत कोण ये आपस में क्या होंगे? बराबर होंगे। फिगर में देखेंगे आप, ये कोण और ये कोण, ये वाला कोण, ये कोण, ये वाला कोण, दो रेखा है, एक तिर्यक रेखा देखेंगे, एक तिर्यक रेखा ये काट रही है, तो ये कोण ये कोण आपस में क्या होंगे? संगत कोण। तो इस कोण का नाम क्या है? ए बी और क्यू, यानी ए बी क्यू ये बराबर होगा किसके? ये कोण का नाम लेंगे एफ, एफ सी और बी, एफ सी और बी। ध्यान से देखेंगे, एफ सी और बी, ये बी पॉइंट है, ये दोनों आपस में बराबर होगा किसके कारण? संगत कोण के कारण, संगत कोण से। इंग्लिश में क्या बोलेंगे? कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल। कोई कंफ्यूजन है? नहीं। आगे चलते हैं, इसको इक्वेशन नंबर टू मानते हैं। अब देखते हैं कि फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू से, फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू से ये और ये आपस में बराबर है, तो ये और ये आपस में क्या होंगे? बराबर। इसलिए हम लिख सकते हैं कोण क्यू बी डी ये बराबर होगा कोण एफ सी बी। कोई दिक्कत नहीं। इसको इक्वेशन नंबर हमने तीन मान लिया। ओके, एक चीज़ और हम देखते हैं यहाँ से। आप देखेंगे अगर दो रेखा ऐसे और ऐसे आपस में किसी पॉइंट पे ये काटते हैं, मान लेते हैं ये पी पॉइंट पे काट रहे हैं, तो इसमें चार तरह के एंगल बनेंगे। Angle one first, angle two second और एंगल थर्ड और एंगल फोर। चार तरह के एंगल बन रहा है। इसमें हम देखते हैं कि एंगल फर्स्ट ये बराबर होता है एंगल थर्ड के, और एंगल टू ये बराबर होता है एंगल फोर से। इसको बोलते हैं, मैथ का एक रूल है, इसको हम बोलते हैं शीर्षाभिमुख कोण। क्या बोलते हैं? शीर्षाभिमुख कोण। यानी दो रेखा आपस में किसी पॉइंट पे काट रहे हैं तो इसके सामने की भुजा और इसके सामने की भुजा आपस में क्या होंगे? बराबर होते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं? शीर्षाभिमुख कोण। इसको इंग्लिश में बोलते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल। क्या बोलते हैं? वर्टिकली अपोजिट एंगल बोलते हैं। तो इस तरह से हम देखेंगे, ध्यान देंगे फिगर पे, ये वाला डी और एफ, ध्यान से देखेंगे डी और एफ, ये डी एफ लाइन और क्या देखेंगे क्यू और सी, ये दोनों लाइन इस तरह से आपस में काट रहे हैं, इसलिए हम कह सकते हैं ये वाला कोण, ध्यान देखेंगे ये वाला कोण और ये वाला कोण आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो इसका नाम लिखेंगे क्यू बी डी, कोण क्यू बी डी ये बराबर होगा किसके, एफ बी और सी, एफ बी और सी के बराबर होगा। इसको किस एंगल से हुआ, शीर्षाभिमुख कोण से, शीर्षाभिमुख कोण से, वर्टिकली अपोजिट एंगल से हो गया। इसको इक्वेशन नंबर फोर मान लेते हैं। और from equation three and four देखेंगे यहाँ से, from equation three and four देखेंगे ये और ये आपस में बराबर है तो ये बराबर ये हो सकता है, ठीक है। तो कोण एफ सी बी ये बराबर होगा कोण एफ बी सी के बराबर होगा। इतना बात समझ में आ रही है तो आगे बढ़ें। देखेंगे बच्चों ये कोण एफ सी बी और एफ बी सी एक ही त्रिभुज का कोण है। जैसे हम त्रिभुज वहाँ पे हाईलाइट कर रहे हैं, आप देखेंगे ये त्रिभुज दिखाई दे रहा है आपको, ये त्रिभुज, यानी त्रिभुज का नाम क्या है यहाँ पे देखा है, त्रिभुज का नाम क्या है एफ सी बी, ये त्रिभुज हो गया। इसी का ही एंगल है F C B, F C B कहाँ है, एफ सी और बी, ये वाली एंगल की बात कर रहा है, और F B C, F B C इस एंगल की बात कर रहा है। जब एक ही त्रिभुज में दो एंगल बराबर हों तो उसके सामने वाले कोण भी आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो F C B, F C B यानी इसके सामने का कोण क्या, भुजा क्या है, एफ बी या बी एफ, इसका नाम लिखते हैं बी एफ, बी एफ ये बराबर होगा किसके, एफ बी सी, यानी एफ बी सी इसके सामने का भुजा क्या है आपका एफ सी, और ये एफ सी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, क्योंकि एक ही त्रिभुज के कोण है, ठीक है, इसलिए। अब हमको पता चल गया बी एफ बराबर क्या मिल गया, एफ सी मिल गया। ओके, थोड़ा सा यहाँ पे कल्पना करना है। कल्पना ये करना है कि अगर ये जो आपका दर्पण है इसका द्वारक छोटा हो, ये द्वारक, ये वाला द्वारक अगर छोटा हो जाए, जब द्वारक छोटा होगा तो ये बी वाला पॉइंट और नीचे आएगा, नीचे आएगा, ये वाला पॉइंट आएगा कि नहीं आएगा। तो इसमें कल्पना करना है यदि दर्पण का द्वारक क्या हो, छोटा हो, तो ये वाला लाइन देखेंगे, अगर दर्पण का द्वारक छोटा होगा तो बी थोड़ा सा और डाउन आएगा, तो एफ बी जो होगा तो थोड़ा थोड़ा और नीचे आएगा। एक समय ऐसा आएगा कि ये बी पॉइंट मान लेते हैं यहाँ पे चला आया, तो ये जो एफ बी है ये कुछ इस तरह का होगा, इस तरह का। तो हम, हम कह सकते हैं कि एफ बी बराबर एफ पी लग, लगभग में बराबर तो लिख ही सकते हैं, यानी लिख सकते हैं एफ बी बराबर क्या हो जाएगा, एफ पी। यानी इस तरह लिख दे, यहाँ पे एजम्पशन करेंगे यदि दर्पण का द्वारा क्या हो, छोटा हो, तो क्या हो जाएगा, एफ बी बराबर क्या हो जाएगा, एफ पी या पी एफ, ऐसे लिख सकते हैं पी एफ। कोई दिक्कत? इसको हम समीकरण मान लिए हैं चार है, इसको मान लिए हैं पाँच है, इसको समीकरण मान लेते हैं आपका छः है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं लास्ट में ये पूरे लाइन को दो भागों में तोड़ते हैं। देखिए ध्यान से, कोई भी दूरी मापा जाता है पोल से, पोल से मापना है तो ये पीसी देखेंगे, पीसी बराबर क्या हो सकेगा, पीसी बराबर क्या हो जाएगा, P F plus F C, P F plus F C. कोई दिक्कत? इसी बड़े भाग को दो भागों में तोड़ दिया है। देखिए बच्चों, इसका मान तो मालूम है और इसका भी मान मालूम है पूरा का पूरा, ठीक है। तो इसका मान मालूम है तो आप देखेंगे बड़े वाला का मान मालूम है क्या, पी सी बराबर कितना है, आर है, तो इसका मान रखेंगे आर, ठीक है, प्लस। अब यहाँ हमको कन्फ्यूजन हो गया, क्या पी एफ का तो मान मालूम है लेकिन एफ सी, एफ सी इसका मान मालूम नहीं है। तो यहाँ से देखेंगे फ्रॉम इक्वेशन फाइव एंड फोर से ध्यान से देखेंगे, एफ सी की बात करना है, देखेंगे एफ सी, एफ सी बराबर बी एफ है, ठीक है, और यहाँ पे बी एफ या एफ बी बराबर क्या है, पी एफ है, तो क्या एफ सी के जगह हम पी एफ नहीं लिख सकते हैं? कोई डाउट है? देखेंगे यहाँ पे एफ सी बराबर क्या है, बी एफ, या एफ बी या बी, बी एफ लिख सकते हैं इसको, उतना बराबर क्या है, पी एफ, तो एफ सी के जगह हम क्या लिख सकते हैं, पी एफ। तो ये पी एफ एक है, ये है, ये दूसरा एफ सी के जगह हम क्या लिख दें, पी एफ, पी एफ, और ये हो गया R square to two P F. P F का मान तो जानते ही हैं, पी एफ का मान क्या है आपका, ये दूरी है ना, यानी ध्रुव से आपका फोकस बिंदु के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं। इसका मान क्या है, एफ है। इसके जब हम क्या रखेंगे, F R equal to two F, यानी इसको कह सकते हैं F equal to R by two. इस तरह से हम लोग सिद्ध कर दिए कि जो फोकस दूरी होता है वक्रता त्रिज्या का क्या होता है, आधा होता है। तो इस तरह से अगर आप पिछला वीडियो नहीं देखे हैं, ये किस दर्पण के लिए था, उत्तल दर्पण के लिए था, ठीक है, convex mirror के लिए था। इसके पहले कॉनकेव mirror के लिए हम लोग देख चुके हैं, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप एग्जाम में आता है तो आप इस तरह से आप डेरिवेशन कर सकते हैं। कोई दिक्कत हो तो कमेंट्स करेंगे। Thank you.